जम्मू-कश्मीर में एक बार फिर सेना पर आतंकी हमला हुआ है। आतंकियों ने सेना के दो वाहनों पर घात लगाकर हमला किया। इस हमले में सेना के पांच जवान शहीद हो गए। ये हमला पुंछ जिले के डेरा की गली और बुफलियाज के बीच थतियार मोड़ पर हुआ। आतंकियों ने गुरुवार दोपहर पौने चार बजे सेना की गाड़ियों पर हमला किया था। जिस जगह हमला हुआ वो इलाका जंगल में पड़ता है। बताया जा रहा है कि जब सेना की गाड़ियां यहां से गुजर रही थी तो अंधा मोड़ होने के चलते रफ्तार धीमी की गई और आतंकियों ने गोलियां बरसानी शुरू कर दी। हमले के लिए आतंकियों ने अमेरिका में बनी एम फोर कार्बाइन राइफल का इस्तेमाल किया। आतंकियों की तलाशी के लिए सुरक्षा बल सर्च ऑपरेशन चला रहे हैं। स्निफर डॉग्स भी लगाए गए हैं। इस बीच इस हमले की जिम्मेदारी पीपल्स एंटी फासिस्ट फ्रंट नाम के आतंकी संगठन ने ली है। ये पाकिस्तान के आतंकी संगठन जैश ए मोहम्मद का प्रॉक्सी आउटफिट माना जाता है। प्रॉक्सी आउटफिट यानी नाम भले ही PAFF है, लेकिन उसके आतंकी जैश से ही जुड़े हैं। ये संगठन 2019 में चर्चा में आया। पीपल्स एंटी फासिस्ट फ्रंट को जैश ए मोहम्मद का नया नाम भी कहा जा सकता है। अगस्त 2019 में जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद 370 हटने के एक महीने बाद सितंबर में PAFF को बनाया गया था। PAFF को पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी ISI ने बनाया था और तब से ही जम्मू कश्मीर में होने वाले ज्यादातर आतंकी हमलों की जिम्मेदारी यही संगठन लेता है। सुरक्षा एजेंसियों का मानना है कि ISI ने प्लानिंग के तहत हाईली ट्रेंड आतंकियों को रजौरी और पुंछ में भेजा। इन आतंकियों को जम्मू कश्मीर के दूर दराज के इलाकों में घात लगाकर सुरक्षा बलों पर हमला करने के लिए तैयार किया गया। बताया जाता है कि PAFF के आतंकवादी किसी भी आतंकी हमले को अंजाम देने से पहले लंबी प्लानिंग करते हैं। माना जाता है कि किसी सोल्जर की तरह ये आतंकी भी हेलमेट कैमरा पहनते हैं और 2019 के बाद से हर हमले की रिकॉर्डिंग की जा रही है। एम फोर कार्बाइन राइफल का इस्तेमाल पुंछ में सेना पर हमला करने के लिए आतंकियों ने किया। 2016 के बाद से मारे गए जैश के आतंकियों के पास से हम आपको यहां पर बताना चाहेंगे कि चार एम फोर राइफल बरामद की जा चुकी हैं। ये आतंकी इस राइफल में स्टील बुलेट का इस्तेमाल करते हैं। स्टील बुलेट का इस्तेमाल इसलिए किया जाता है क्योंकि आसानी से गाड़ी और स्टील को भेद सकती है। इससे ज्यादा से ज्यादा नुकसान होता है। PAFF ने जम्मू कश्मीर में पहले भी कई हमलों को अंजाम दिया है। 3 जून 2021 को बीजेपी नेता राकेश पंडिता की हत्या में इसी संगठन का हाथ था। ये ऐसा मामला था जिससे ये संगठन सरकार के रडार पर आया। इसके बाद 11 अगस्त 2021 को इसी संगठन ने एक बार फिर रजौरी में सेना पर हमला किया। यह आतंक, इसका आतंक यही नहीं रुका। इसके ठीक एक महीने बाद 11 अक्टूबर 2021 को मेंढर में पुंछ जिले में भारतीय जवा-, जवानों पर हमला किया गया था, जिसमें सेना के 9 जवान शहीद हो गए थे। इस हमले की जिम्मेदारी भी PAFF ने ली थी। 3 अक्टूबर 2022 को जम्मू कश्मीर के पुलिस महानिदेशक hemant lohia की उनके घर में घुसकर हत्या कर दी गई थी। 3 अक्टूबर 2022 को जम्मू कश्मीर के पुलिस महानिदेशक जेल हेमंत लोहिया की उनके घर में घुसकर हत्या कर दी गई थी। ये हत्या ऐसे समय पर की गई थी जब गृह मंत्री जम्मू कश्मीर के दौरे पर थे। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने जम्मू कश्मीर में आतंकी हमलों में संलिप्तता के लिए इस साल जनवरी महीने में पीपल्स एंटी फासिस्ट फ्रंट पर बैन लगा दिया था। गृह मंत्रालय ने अधिसूचना जारी कर कहा था कि PAFF सुरक्षा बलों, नेताओं और जम्मू कश्मीर व अन्य राज्यों के नागरिकों के लिए लगातार खतरा बना हुआ था। यह अन्य संगठनों के साथ मिलकर जम्मू कश्मीर और देश के अन्य प्रमुख शहरों में आतंकी हमलों में शामिल रहा है।